ये बनाना शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहली बात है कि हमें पहले से कोई भी तैयारी करके रखने की ज़रूरत नहीं है। हाल फ़िलहाल में इस नाश्ते को हम झटपट बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कच्चा आलू लिया है, छोटा आलू है, जिसको मैंने छील कर ग्रेट कर लिया है और लच्छों को अच्छे से धोकर निचोड़ लिया है। अब इसके साथ ही मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक छोटा टमाटर, जिसे मैंने यहाँ पर बारीक कट कर लिया है। और तीखे के लिए मैं यहाँ पर एक से दो हरी मिर्ची बारीक कट कर कर डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें मनपसंद कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी या शिमला मिर्ची। साथ में डालेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और स्वाद अनुसार नमक। मिर्च आप अपने हिसाब से बैलेंस कर कर भी डाल सकते हैं, अगर बच्चों के लिए स्पेशली बना रहे हैं। और कलर के लिए एक पिंच हल्दी डालेंगे, साथ में डालेंगे यहाँ पर धनिया पत्ती बारीक कटी हुई। अब एक बार इन सारी चीज़ों को हम सूखा ही मिक्स कर लेंगे, जिससे इसमें हमने जो भी चीज़ें ऐड की हैं वो आपस में बढ़िया से मिक्स हो जाएँ। तो चलिए ये मिक्स हो गई है, अब इन्हें रख लेते हैं एक साइड में, कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो यहाँ पर दो छोटे चम्मच मैंने दही के लिए हैं। दही से अगर इस रेसिपी को बनाएँगे तो रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी, नहीं तो आप पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आधा कप सूजी ली है, बारीक मोटी कोई हो वो भी चलेगी। साथ में एक बड़े साइज़ का मैंने यहाँ पर आलू ले लिया है, कच्चा आलू है, इसको भी मैं सूजी के साथ इस तरीके से रफली कट कर कर ऐड कर दूंगी। आधा कप सूजी के साथ एक बड़ा आलू बहुत होता है। अगर आप एक कप सूजी से बना रहे हैं तो आपको यहाँ पर दो आलू लेने होंगे। और थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि आलू में भी अपना बहुत अच्छा खासा मॉइस्चर होता है, तो पानी ज़्यादा नहीं डालना। और इसको हमने यहाँ पर पीस लिया और पीस के देखिए ये पेस्ट बनकर हमारा तैयार हो गया। अब इस पेस्ट को हमें ऐड करना है मिक्सिंग बाउल में, जो मिक्सचर हमने पहले से ही तैयार करके रखा था एक साइड में, उसके अंदर हमें इसे ऐड करना है। पानी वगैरह हमें ऊपर से कुछ भी ऐड नहीं करना है। जितना हमने इस पेस्ट को बनाने में पानी यूज़ किया था उससे ज़्यादा हमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और ये देखिए बढ़िया सा जो पेस्ट है हमारा बनकर तैयार हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली है। हमें इसमें कोई भी बेकिंग सोडा, इनो वगैरह डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब इसका थोड़ा सा फ्लेवर और बढ़ा लेते हैं। उसके लिए हमें क्या करना है, एक पैन में इस तरीके से थोड़ा सा तेल लेंगे और साथ में लगाएंगे जीरे और कड़ी पत्ते का तड़का। इसको लगाने से इस नाश्ते में ना चार चांद लग जाएंगे, फ्लेवर जो है ना एकदम उभर कर आएगा और नाश्ता भी हमारा बहुत फूला फूला और स्पंजी बनेगा। तो चलिए तड़का हमने इसमें ऐड कर दिया बढ़िया से। फिर दोबारा से एक अच्छा सा हम यहाँ पर मिक्स दे देंगे। और ये देखिए पेस्ट हमारा बिल्कुल बनकर रेडी है। अब इसको लेकर चलते हैं हम गैस की तरफ। तो नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तो एक चमचा तेल चाहिए, बहुत कम तेल में हम इस नाश्ते को झटपट बना सकते हैं। तो छोटे वाले चमचे से इस तरीके से मैंने एक चमचा बैटर भरकर सेंटर में डाल दिया है। और ये देखिए डालते ही एकदम ड्राई होने लगता है। और बस इसी तरीके से अलट पलट कर दोनों तरफ से हम इसको अच्छे से कलर चेंज होने तक पकने देंगे। और ये देखिए एकदम क्रिस्पी कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार है। ना ये पूरी है, ना कचौरी है, ना पकोड़ा है, बिल्कुल डिफरेंट सा नाश्ता है। बहुत कम सामान से झटपट आप सुबह शाम की हल्की फुल्की भूख में या बच्चों के टिफ़िन के लिए इस नाश्ते को बना सकते हैं, वो भी बिना मेहनत। गर्मी में घंटों घंटों खड़े होने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आधा कप सूजी से प्लेट भर नाश्ता झटपट बन जाता है। और यकीन माने दोस्तों, इसका टेस्ट इतना लाजवाब है ना कि नाश्ते का एक पीस भी नहीं बचने वाला है। और ये देखिए, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट, तो घर में अगर बड़े बुजुर्ग भी है ना तो वो भी इसको बड़े मज़े से खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.